हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अनमोल और बाय प्रोफेशन मैं एक टीचर हूँ और मैं आज आप लोगों को Science का जो टॉपिक था हम लोगों का एनसीईआरटी का, एनसीईआरटी क्लास टेंथ, जो हम लोगों ने दो लेक्चर कंप्लीट किया है, आज हमारा तीसरा लेक्चर है। ओके, और आप लोगों ने अगर वो लेक्चर्स नहीं देखा है तो मैं एक लो एक बार आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग वो लेक्चर को जाके एक बार देखिए। ओके, तो ये हमारा तीसरा पार्ट है और हम लोग दो पार्ट ने चैप्टर वन Science एनसीईआरटी का देख चुके हैं क्लास टेंथ। तो आज हम लोग अपना तीसरा लेक्चर को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस लेक्चर में हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। ओके, चैप्टर वन हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ये तीन लेक्चर का है क्लास चैप और चैप्टर वन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में जो लेक्चर फोर हमारा रहेगा उसमें सिर्फ चैप्टर वन का एक्सरसाइज क्वेश्चंस, जितना भी एक्सरसाइज क्वेश्चंस रहेंगे, ओके, एक्सरसाइज क्वेश्चंस रहेंगे वो सारा हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ओके, और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आएगा। ओके एवरीवन, समझ में आ रहा है? तो चलिए हम लोग सबसे पहले अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा आज का टॉपिक क्या है। एज you know कि मैं आपके बुक से पढ़ाता हूँ, ये देख रहे हैं आप लोगों का बुक का ही कटिंग मैंने लगाया है, हर एक पेज का कटिंग मैं लगाता रहूँगा, जैसे कि ये वाला कटिंग है, फिर उस तरह नेक्स्ट पेज है, उसी तरह सारा मैंने लगाया है। ओके, आज हम लोग पढ़ेंगे ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन। ये वाला जो टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बच्चे को ये टॉपिक समझ में नहीं आता है। आज मैं आप लोगों को जो ट्रिक से बताऊंगा, जिस तरह का समझाऊंगा, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये टॉपिक क्लियर क्लियर हो जाएगा और समझ में आ जाएगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए कि ऑक्सीडेशन होता क्या है। ऑक्सीडेशन होता क्या है ये आप लोगों को समझना है, और रिडक्शन क्या होता है ये आप लोगों को समझना है। दोनों चीज़ पहले समझिए, फिर हम लोग पढ़ेंगे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, और ध्यान रखिएगा एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन O2। और रिडक्शन में क्या होता है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है। ध्यान रहेगा। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है। ऑक्सीडेशन ध्यान रखिए, ऑक्सीडेशन में एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है और रिडक्शन में रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है। और अगर हाइड्रोजन के टर्म में बात करें तो ऑक्सीडेशन में क्या होता है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है। और बेसिकली इसमें क्या होता है, रिडक्शन में इसमें होता है addition of, sorry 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 really sorry, removal of hydrogen होता है। और रिडक्शन में क्या होता है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन।
ओके, बस इसका उल्टा हो जाता है, जैसे कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होता है और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन होता है, और रिडक्शन में रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होता है और, और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन होता है। बस इतना ही ध्यान रखना है आप लोगों को। ओके, हम लोग अब बुक पे आते हैं अपना कि बुक में क्या लिखा हुआ है। देखिए आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे एक बाउल लिया गया है, china dish containing copper powder, है ना, इसमें कॉपर पाउडर रखा गया और बर्नर से इसे बर्न किया जा रहा है। ओके, तो क्या देख रहा है, क्या हम लोगों को आउटकम निकल रहा है कि जब कॉपर बर्न कर रहा है in the presence of oxygen, हम लोग जानते हैं कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही कोई भी सब्सटेंस बर्न करता है, तो ये क्या बन रहा है, सी यू ओ बनेगा। क्यों? क्योंकि मैंने समझाया था कि कॉपर का वैलेंसी कितना होता है, टू प्लस होता है, और ऑक्सीजन का कितना होता है, टू माइनस होता है। That means ये टू एंड टू कट जाएगा तो हमारा बचा क्या, सी यू ओ। एंड इसे ही हम लोग क्या कहेंगे, कॉपर ऑक्साइड। क्या कहेंगे, कॉपर ऑक्साइड। ओके, और कॉपर ऑक्साइड का जो कलर होता है वो ब्लैक कलर होता है, ब्लैक कलर होता है। तो ये आप लोगों को याद रखना पड़ेगा। ओके गाइज, तो देखिए यहाँ पे हम लोग पहले पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। The surface of copper powder becomes coated with black copper two oxide, है ना। Why has the black substance form, यहाँ पूछ रहा है। तो आंसर में दिया हुआ है this is because oxygen is added to copper and copper oxide is formed, है ना। देखिए यहाँ पे रिएक्शन दिया हुआ है कि C U plus O two, अगर इसमें हीट करेंगे थोड़ा सा तो हम लोगों को सी यू ओ बन जाएगा, और ये बैलेंसिंग किया हुआ है, है ना। यहाँ पे टू दे दिया है और यहाँ पे टू दे दिया। ये तो बैलेंस करने में आप लोगों को सिखा चुका हूँ ऑलरेडी, मेरे नेक्स्ट, मेरे प्रीवियस वीडियो में आप लोग जाकर देख सकते हैं। ओके गाइज, देखिए उसके बाद फिर क्या लिखा हुआ है, उसके बाद दिया हुआ है if hydrogen get, hydrogen gas is passed over this heated copper C U O, the black coating on the surface turns brown as the reverse reaction takes place and copper is obtained. और देखिए सिमिलरली अगर हम लोग कॉपर ऑक्साइड को हाइड्रोजन के साथ हीट करते हैं तो हम लोग क्या, हम लोग को क्या मिलता है, सी you copper वापस से मिल जाता है और हाइड्रोजन मतलब कि वाटर एच टू ओ हो जाता है, बन जाता है। तो देख रहे हैं जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि कॉपर को ऑक्सीजन के साथ हीट कर रहे हैं तो सी यू ओ बन रहा है, और सी यू ओ को हाइड्रोजन के साथ हीट कर रहे हैं तो ये कॉपर अपना अलग फिर से वापस से बन जा रहा है, है ना। तो इसी टाइप का रिएक्शंस को हम लोग ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहते हैं और रिडक्शन रिएक्शन कहते हैं। देखिए कोशिश कीजिए समझने का। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन जो होता है वो ऑक्सीडेशन होता है, है ना। देखिए तो कॉपर में ऑक्सीजन जुट रहा है, यहाँ तो देखिए तो दिख रहा है जुट रहा है, तो कॉपर ऑक्साइड बन गया। That means यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। अब समझ में आ रहा है। और यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे ऑक्सीजन था कॉपर के साथ, साथ में जुड़ा हुआ था ना कॉपर के साथ, और देखिए यहाँ पे कॉपर अलग हो गया और ऑक्सीजन अलग हो गया, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है।
आ रहा समझ में? यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है। आगे पढ़ते हैं, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। और फिर आगे में लिखा हुआ है, if a substance gains oxygen during a reaction it is said to be oxidised. मैंने बताया अभी कि सब्सटेंस अगर ऑक्सीजन गेन करेगा तो वो क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज्ड हो जाएगा। And if a substance loses oxygen during a reaction it is said to be reduced. Similarly मैंने बता दिया कि अगर ऑक्सीजन लूज करेगा तो क्या कहलाएगा, रिड्यूस्ड कहलाएगा, गेन कहलाएगा, होगा गेन ऑफ ऑक्सीजन तो ऑक्सीडाइज्ड हो जाएगा, और रिमूवल होगा ऑक्सीजन का तो क्या हो जाएगा, रिड्यूस्ड हो जाएगा। बस इतना ही ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा हुआ है। फिर लिखा हुआ है <clears throat> during this reaction the copper oxide is losing oxygen. हो रहा था कॉपर ऑक्साइड ऑक्सीजन लूज कर रहा था, और उसके बाद फिर क्या लिखा हुआ है, and in other words one reactants get oxidised while the other gets reduced during a reaction. Such reaction is called oxidation reduction reaction और रिडॉक्स रिएक्शन। देखिए यहाँ पे एक फिर से मैं रिएक्शन लिखता हूँ। अब रिडॉक्स रिएक्शन के बारे में यहाँ समझाया जा रहा है। ये रिएक्शन अभी मैंने लिखा था, फिर से लिख रहा हूँ। देखिए तो ये वाला चीज़ में ऑक्सीजन था और यहाँ पे जाके ऑक्सीजन हट गया है ना, और यहाँ हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन नहीं था, यहाँ जाके ऑक्सीजन जुट गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा, यहाँ पे हमारा हो रहा है रिडक्शन और यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है ना। तो जिस रिएक्शन में रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों होता है वैसे रिएक्शन को हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। बस इतना ही आप लोगों को ध्यान रखना है। रेडॉक्स, देखिए आर ई जो लिया है, आर ई डी, ये रिडक्शन से लिया है और ओ एक्स जो लिया है वो ऑक्सीडेशन से लिया है। बस इतना ही ध्यान रखना है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वही रिएक्शन दिया हुआ है जो मैंने अभी तुरंत लिखा। क्लियर है ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। देखिए और कुछ कुछ और एग्जाम्पल्स दिया हुआ है, कौन सा एग्जाम्पल्स दिया हुआ वो भी हम लोग देख लेते हैं। जिंक ऑक्साइड प्लस कार्बन क्या बन जाएगा, जिंक प्लस कार्बन मोनोऑक्साइड। देखिए ये वाला ऑक्सीजन था, यहाँ पे ऑक्सीजन खत्म हो गया और यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं था, यहाँ पे ऑक्सीजन जुट गया। तो ये भी क्या हो गया, किसका एग्जाम्पल हो गया, रिडॉक्स रिएक्शन का। ओके, रिडॉक्स रिएक्शन का। और भी एक एग्जाम्पल दिया हुआ। तो ये सब रिएक्शंस आप अपने कॉपी में नोट डाउन कीजिए क्योंकि डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछता है आप लोगों से। Okay, M N O four plus four H C L gives M N C L two plus two H two O plus C L two. Okay, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछते हैं। ओके, तो आप लोगों को क्या करेगा कि इस साइड ब्लैंक्स दे देगा या फिर इस साइड कहीं पे ब्लैंक्स दे देगा या फिर बैलेंसिंग करने दे देगा। तो देखिए तो इसमें भी वही हो रहा है, हो रहा है ना। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे ऑक्सीजन था, यहाँ पे ऑक्सीजन का क्या हो गया, लूज हो गया। तो लूज हो गया तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है।
और यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे हाइड्रोजन के साथ क्लोरीन नहीं है, सॉरी क्लोरीन है, तो यहाँ पे हो जाएगा तो क्लोरीन नहीं है, तो यहाँ पे क्या हो गया, क्लोरीन हट गया और ऑक्सीजन आ गया, that means oxidation हो गया। तो ये भी किसका एग्जाम्पल हो गया, रिडॉक्स रिएक्शन का। आ रहा समझ में? उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा ये वाला टॉपिक ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। और भी कुछ दिया हुआ है यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट पेज में। In reaction carbon is oxidise to CO था, जैसे कि हम लोग देखें अभी आप हम लोग कार्बन जो था ये ऑक्सीडाइज हो गया किसमें, सीओ में। और उसके बाद क्या बोला जा रहा है, and Z N O is reduce to zinc. और जेड एन ओ क्या हो रहा था, किसमें हो रहा था रिड्यूस्ड, ये जिंक में रिड्यूस्ड हो रहा था, हो रहा है ना, देख रहे हैं, उसी तरह बोल रहा था। उसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन में H C L is oxidise to C L two whereas M N O two is reduce to M N, M N C L two. तो from the above example we can say that if a substance gains oxygen और loses hydrogen during a reaction it is oxidized, and if a substance loses oxygen or gains hydrogen during a reaction it is reduced. तो मैंने ये चीज़ आपको स्टार्टिंग में ही बॉक्स बना के समझा दिया था, है ना, आ गया समझ में? चलिए उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हमारा जो 1.3 में है, have you ever observe the effect of oxidation reaction in daily life. जो हमारा डेली लाइफ होता है, जो हम लोग डेली अपना काम करते हैं, इसमें कहाँ पे हम लोगों को ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन देखा जाता है। ओके, ऑक्सीडेशन के बारे में सिर्फ बता रहा है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहाँ पे देखा जाता है। तो पहला है कोरोजन। क्या है? कोरो कोरोजन। कोरोजन में समझते हैं ना, जो सड़ जाता है लोहा वगैरह हमारा, वो दिया हुआ है। तो देखिए, तो हम लोगों को क्या बोल रहा है, पहले अगर पढ़ते हैं, रीडिंग करते हैं, रीडिंग भी ज़रूरी है। You must have observe that iron articles are shiny when new. तो आयरन आर्टिकल्स क्या होता है, शाइनी होता है। शाइनी मतलब एकदम चमकीला होता है जब नया रहता है तो। But get coated with a red brown powdered when left for some time. लेकिन धीरे धीरे क्या होता है, वो रेड ब्राउन पाउडर के साथ कोटेड हो जाता है अगर हम लोग उसको कुछ देर तक छोड़ देते हैं तो। और this process is commonly known as rusting of iron. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, rusting of, rust of iron कहते हैं ना प्रोसेस को, रस्टिंग ऑफ आयरन। और उसके बाद क्या बोल रहा है, some other metals also gets tarnished in this manner. Tarnish मतलब क्या हुआ, इसी तरह सड़ने लगता है इसी तरीका से। Have you noticed the colour of the coating formed on copper and silver. मतलब कि कॉपर और सिल्वर का भी रस्ट होता है, आप लोगों को नहीं पता है तो ध्यान रखिए कि कॉपर और सिल्वर भी सड़ता है तो वो रस्ट कहलाता है उसका, ओके, टार्निश्ड हो जाता है। When a metal is attacked by substance around it such as moisture, acids etcetera, मतलब अगर कोई भी मेटल में हम लोग अटैक करते हैं, that means moisture या एसिड का उसमें हम लोग सेवन करवाते हैं, उसको अट-, आ, उसको देते हैं, उसके साथ आ, हम लोग उसको एक्सपोज करते हैं, तो क्या होता है, it is said to corrode. तो उसी को क्या कोरोजन कहते हैं, कोरोड हो जाता है। And this process is called corrosion. और इसी प्रोसेस को क्या कहा, कहा जाता है, कोरोजन कहा जाता है।
नेक्स्ट पढ़ते हैं, the black coating on silver and the green coating on copper are the common examples of corrosion. तो जो यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को और बताया जा रहा है कि जो सिल्वर का होता है, सिल्वर का कोरोजन होता है वो किस कलर का होता है, वो ब्लैक कलर का होता है, ध्यान रखिएगा। और जो कॉपर का कोरोजन होता है वो किस कलर का होता है, वो ग्रीन कलर का होता है, ये कलर ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, और जो रस्ट ऑफ आयरन का कलर क्या होता है, रेडिश ब्राउन। तो ये तो सबको पता है, बच्चे बच्चे को पता है, reddish brown, reddish brown. Okay, चलिए आगे देखते हैं क्या बोल रहा है। Corrosion causes damage to car bodies, bridges, iron railings, ships and all other objects made of metals, specially those of irons. तो कोरोजन डैमेज तो कॉज करेगा ही, सड़ेगा जब, तो जिससे बना हुआ रहेगा गाड़ी वगैरह, ब्रिज वगैरह, आयरन का पटरी, जहाज, ये जितना भी मेटल से बना हुआ रहेगा, लोहा से, वो उसको डैमेज करेगा जैसे जैसे कोरोजन होगा। तो corrosion of iron is a serious problem. Every year an enormous amount of money is spend to replace damaged iron. तो हम लोगों को हर एक साल बहुत ज़्यादा पैसा लगता है हमारे नया नया लोहा को ठीक करने में या फिर नई न्यू उसको बनाने में या फिर उसको रिपेयर करने में। ओके, तो यही दिया गया है। समझ में आ गया कोरोजन, समझ में आ गया कि सड़ता है तो उसमें आ, क्या होता है, रस्ट लग जाता है। और रस्टिंग का हम लोगों को कलर ध्यान रखना है और फैक्टर्स ध्यान रखना है कि जो हमारा मॉइस्चर है और क्या है, एसिड, ये सबसे रस्ट होने लगता है। ओके, और वाटर भी है। नेक्स्ट चलते हैं, मॉइस्चर, वाटर, एयर, ये सब ज़रूरी है रस्टिंग के लिए। रैंसिडिटी, रैंसिडिटी मतलब क्या होता है बताइए तो, क्या होता है नहीं पता है, कोई बात नहीं, पहले हम लोग पढ़ते हैं तब अच्छे से हम लोग समझेंगे। Have you ever tasted, have you ever tasted और smelled the fat oil containing food materials left for a long time. अगर कोई भी सब्सटेंस में फैट्स या ऑयल रहता है उसको हम लोग बहुत दिन तक छोड़ देते हैं तो उसका स्मेल कभी सूंघे आप? वही बोल रहा है। When fats and oils are oxidised they become rancid. मतलब जब फैट्स और ऑयल्स जो होता है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, उसमें जब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो जाता है तो वो क्या होता है, रैंसिड हो जाता है, वो ख़राब हो जाता है। And their smell and taste changes, और उसका स्मेल और टेस्ट क्या होता है, बदल जाता है। Usually substances which prevent oxidation are added to food containing fats and oils. मतलब कि फूड प्रिजर्वेटिव का बात हो रहा है, ओवरऑल फूड प्रिजर्वेटिव है ना। फूड प्रिजर्वेटिव मतलब क्या होता है, जो कि हम लोग डालते हैं अपने खाने वगैरह में, जिसमें वो खाना जिस जिससे वो खाना ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है, सड़ता नहीं है ओवरऑल समय कह कहिए तो। ओके, तो उसको हम लोग फूड प्रिजर्वेटिव कहते हैं, तो वो डाला जाता है। या फिर keeping food in air tight containers helps to slow down oxygen. Oxygen ये भी है कि अगर हम लोग एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो उससे क्या होगा, जो हवा में मॉइस्चर रहेगा या फिर एयर रहेगा वो अंदर खाने का नहीं जा पाएगा और हमारा जो रेंसिड होगा वो नहीं फॉर्म होगा, that means oxidation नहीं होगा फैट और ऑयल का, तो ख़राब नहीं होगा। Do you know that chips manufacture usually flush bags usually flush bags of chips with gas such as nitrogen to prevent the chips from getting oxidized? तो बोल रहा है क्या आप जानते हैं कि जो लेस कुरकुरे का कंपनी होता है वो अपना पैकेट में इतना हवा क्यों देता है? क्योंकि वो जो अंदर में खाना रहता है वो ऑक्सीडाइज नहीं हो, इसीलिए इसमें क्या भरा जाता है? नाइट्रोजन। क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछेगा नाइट्रोजन की कौन सा गैस भरा जाता है लेज वगैरह में, चिप्स वगैरह के, कुरकुरे वगैरह में। ओके, तो क्या दीजिएगा आंसर? नाइट्रोजन। आ रहा है यहाँ तक समझ में आ गया। तो ये चैप्टर आपका फिनिश हो चुका है। ओके, ये देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस वगैरह है, ये वाला क्वेश्चंस हम लोग अभी पढ़ेंगे, तीन क्वेश्चन है वो हम लोग जान लेंगे, उसके बाद ये वीडियो को खत्म करेंगे। ओके, तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। पहला क्वेश्चन है why does the colour of copper sulphate solution change when an iron nail is dipped in it. तो मतलब बोल रहा है कि अगर कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन हम लोग लेंगे, ओके, प्रैक्टिकली समझिए, और एक आयरन नेल को हम लोग डीप कर देंगे, आयरन कांटी कांटी होता है ना, तो उसमें डीप कर देंगे, और हम लोगों को पता है कि सी यू एस ओ फोर का जो सॉल्यूशन होता है वो ब्लू कलर का होता है, ब्लू कलर का होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनेशन में। और हम लोग अगर जैसे ये आयरन नेल डालेंगे तो ये जो ब्लू कलर होगा वो फेड होकर ग्रीन कलर बन जाएगा। ये बोल रहा है क्यों होता है? तो देखिए हम लोग पहले रिएक्शन पढ़ते हैं, C U S O four plus F E, F E मतलब आयरन हम लोग डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एफ ई इस सल्फेट के साथ रिएक्ट करके एफ ई एस ओ फोर बना लेगा, F E S O four, okay, और प्लस क्या, प्लस क्या बच जाएगा, कॉपर, that means copper बच जाएगा। तो ये जो F E S O four है यही ग्रीन कलर का होता है। ओके, यहाँ पे रिएक्शन होता है, ये जो आयरन होता है जैसे कि हम लोग सी एस ओ फोर में डालते हैं तो ये रिएक्ट करके ये अपने आ, नया कंपाउंड को फॉर्म कर जाता है, और वो जो ब्लू कलर होता है वो फेड होकर धीरे धीरे स्लोली स्लोली ग्रीन कलर में बदल जाता है। That is the solution of F E S O four. Okay, और कॉपर उसी में रहता है मिला हुआ। आ रहा समझ में? तो यही कारण से हमारा जो सॉल्यूशन होता है वो चेंज हो जाता है। यहाँ दिया हुआ ना, solution change when an iron nail is dipped into it. समझ में आ गया? तो उम्मीद करते हैं आप लोग को ये क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन चलते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, give an example of a double displacement reaction other than the one given in activity. मतलब डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का आपको आ, क्या देना है, एग्जाम्पल देना है जो कि अदर देन रिएक्टिविटी में है। हमारा एक रिएक्टिविटी था, एक्टिविटी था 1.10, उसमें एक जो एक्टिविटी दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंगली छोड़ के, उसको क्वेश्चन को छोड़ के आपको एक डबल डिस्प्लेसमेंट का आंसर देना है। तो मान लेते हैं हम, हमारा N A two C O three है और सी ए सी एल टू है। ओके, तो ये भी एक डबल डिस्प्लेसमेंट का है। डबल डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या हुआ कि ये जो इसका कटायन है ये इसके एनायन के साथ चले जाएगा और ये जो कटायन है ये इसके एनायन के साथ चले जाएगा। और कटायन एनायन आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो मेरे प्रीवियस वीडियो को जाकर देखिए और अच्छे समझ में आएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा क्या बन जाएगा, एन ए सी एल और plus C A C O three, है ना, ये इसके साथ चले जाएगा, ये इसके साथ चले जाएगा। तो ये भी एक एग्जाम्पल हो गया किसका, डबल डिस्प्लेसमेंट का, और जो कि आपका exercise that means activity 1.10 में नहीं दिया हुआ है, तो ये आप आंसर लिख सकते हैं। ऐसे होगा तो आंसर बहुत सारा, बट ये भी वन ऑफ देम है। ओके, तो 2 नंबर भी हमारा हो गया। अब थर्ड नंबर पे आते हैं, identify the substance that are oxidised and the substance that are reduced in the following reaction. तो ऐसा कौन सा, अ, इसमें सब्सटेंस है जो कि ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है और रिड्यूस्ड हो रहा है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा N A plus O two gives two N A two O, यहाँ पे 4 है। तो ये इसमें बताइए, इसमें देखिए तो यहाँ पे एन ए से एन ए ओ बन गया, तो क्या हो गया, यहाँ पे क्या एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो गया, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, ऑक्सीडेशन, है ना। और यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे ऑक्सीजन का लॉस हुआ है, दो ऑक्सीजन था, यहाँ पे एक ही ऑक्सीजन बन गया, तो ओवरऑल हम लोग क्या कहेंगे, यहाँ पे रिडक्शन कहेंगे, ये रिडक्शन हो रहा है। ओके, समझ में आ गया। तो identify the substance that is are oxidised, तो ये हमारा ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है और ये हमारा रिड्यूस्ड हो रहा है, ये ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है और ये रिड्यूस्ड हो रहा है। आ रहा समझ में। चलिए नेक्स्ट पे देखते हैं, सेकंड नंबर क्या दिया हुआ है। सेकंड नंबर है हमारा C U O plus H two gives C U plus H two O. ये तो बच्चे बच्चे बता देगा अब। तो सी यू ओ देखिए, सी ओ सी यू बन गया। तो हम अभी तुरंत हम मैंने आप लोगों को बताया कि जब लॉस ऑफ ऑक्सीजन होता है तो क्या होता है, रिडक्शन होता है, और जब गेन ऑफ ऑक्सीजन होता है तो ऑक्सीडेशन होता है। बन गया क्वेश्चन। तो ये ऑक्सीडेशन हो गया, ये ऑक्सीडाइज, अ, मतलब ऑक्सीडाइज्ड हो गया ये, और ये क्या हो गया, ये रिड्यूस्ड हो गया। ओके ओके एवरीवन, आ रहा है समझ में। नेक्स्ट चलते हैं। देखिए अब व्हाट यू हैव लर्नड। अब हम लोग देखिए एक्सरसाइज तो मैंने बताया कि नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि बहुत लंबा एक्सरसाइज है, one by one slowly slowly हर एक क्वेश्चन को करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये वाला टॉपिक देखते हैं, बहुत लोग छोड़ देता है ये वाला को, तो ये वाला को छोड़िएगा कभी मत नहीं, यही इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स दिया हुआ रहता है जबकि एग्जामिनेशन में आपका इसी से पूछा जाता है। ओके, देखिए पहला क्या है, A complete chemical equations represent the reactants, products and their physical state symbols. मतलब एक कंप्लीट केमिकल इक्वेशन क्या, क्या रिप्रेजेंट करेगा, रिएक्टेंट रिप्रेजेंट करेगा और प्रोडक्ट रिप्रेजेंट करेगा, और जो फिजिकल स्टेट होता है किस फिजिकल स्टेट में होता है वो भी रिप्रेजेंट करेगा, जैसे सॉलिड में होता है, लिक्विड में होता है या फिर गैसियस में होता है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। A chemical equation is balanced so that the number of atoms of each type involve in the chemical reactions are the same on the reactants and product side of the equation of the equation. Equation must always be balanced. तो बोला जा रहा है कि हमारा इक्वेशन हमेशा बैलेंस्ड होना चाहिए, जितना नंबर ऑफ एटम्स इधर रहेगा उतना ही नंबर्स ऑफ एटम इधर रहना चाहिए। ओके, नेक्स्ट थर्ड है हमारा, टू हो गया। थर्ड हमारा in a combination reaction two or more substance combine to form a new single substance. तो पता था हम लोगों को ये वाला question H two plus O two क्या बनता है, एच टू ओ बनता है। तो दो अलग चीज़ मिलके एक तीसरा चीज़ बनाता है, तो इसी को हम लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शंस कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होता है कि कोई एक चीज़ को हम लोग अगर तोड़ दें, मान लीजिए एच सी एल को हम लोग सनलाइट में, सनलाइट में रख देंगे ना, तो ये टूट जाएगा, H two plus C L two में टूट जाएगा। तो ये क्या हो गया, डिकम्पोजिशन रिएक्शन में हो गया, है ना। एक पर्टिकुलर चीज़ दो या दो से ज़्यादा चीज़ में टूट रहा है। नेक्स्ट है reaction in which heat is given out along with the product are called exothermic reaction. तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका, एक्सोथर्मिक रिएक्शन किसे कहते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन किसे कहते हैं, जिसमें कि हीट गिवन आउट होता है, हीट इवॉल्व होता है, हीट, हीट मैं लिख देता हूँ हीट इवॉल्व, ओके, तो उसको एक्सोथर्मिक कहेंगे। और एंडोथर्मिक किसे कहेंगे, एंडोथर्मिक किसे कहेंगे, जिसमें हीट रिक्वायर्ड होता है, ओके, एब्जॉर्ब होता है। तो यहाँ पे क्या लिख दें, एनर्जी एब्जॉर्ब्ड या फिर हीट एनर्जी एब्जॉर्ब्ड। आ रहा समझ में? तो एक्सोथर्मिक में हीट इवॉल्व और एंडोथर्मिक में हीट एब्जॉर्ब्ड, है ना, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं, which, uh, when an element displaces another element from its compound a displacement reaction occur. तो एक एलिमेंट जब दूसरे एलिमेंट को डिस्प्लेस करता है, मान लेते हैं H two S O four ये वाला रिएक्शन ले लेते हैं, तो देखिए तो जिंक इसको डिस्प्लेस करके क्या कर देगा, Z N S O four कर देगा और प्लस एच टू हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, एक टाइप का डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो गया। अब टू डिफरेंट एटम और group of atoms are exchange in double displacement. तो अभी मैंने आप लोगों को बताया वो वाला रिएक्शन, कौन वाला reaction, N A two C O three वाला, N O T S, N A two C O three plus C A C L two वाला रिएक्शन मैंने बताया। इसमें क्या होता है, N A C L plus C A C O three. देखिए तो ये इसका ले लिया एनायन और ये कटायन इसका एनायन ले लिया, वही चीज़ हो रहा है। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, double displacement. Okay, double displacement, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या है, टू डिफरेंट एटम्स और group of atoms are exchange in double displacement. तो ये तो हमारा हो गया। Precipitation reaction produce insoluble salt. तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन जो होता है, प्रेसिपिटेट इसमें बनता है, वो इनसॉल्युबल सॉल्ट बनाता है। तो ये आप लोग याद कर लीजिए, बोले कौन सा रिएक्शन इनसॉल्युबल सॉल्ट बनाता है, तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन बनाता है। ओके, और जो हमारा आखिरी पॉइंट है, reactions also involves the gain और लॉस ऑफ ऑक्सीजन। मतलब कि हम लोग अभी जो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन पढ़े उसके बारे में दिया हुआ है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, और इसमें रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। ओके, इतना ही था और उम्मीद करते हैं आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, जिसमें हम लोग एक्सरसाइज का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ओके, तो ओके एवरीवन, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay connected and have a nice day. Thank you, thank you for watching.